हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं फिर से आप लोगों के लिए क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये क्वेश्चन नंबर थ्री है, page number hundred and twelve, class tenth math की cbsc बुक से क्वेश्चन लिया गया है, ठीक है। और एक क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट मैं डिस्कस कर चुका हूँ, जिसमें पहला क्वेश्चन मैंने डिस्कस किया है। अब इस क्वेश्चन का सेकंड पार्ट आज मैं डिस्कस करूँगा। तो सेकंड पार्ट में हमसे बोला है कि ए की वैल्यू सेवन है, ए थर्टीन की वैल्यू थर्टी फाइव है, डी की वैल्यू हमें फाइंड करनी है और एस थर्टीन की वैल्यू हमें फाइंड करनी है। तो स्टूडेंट, इस क्वेश्चन को मैं डिस्कस करूंगा। इससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपने पहला वीडियो नहीं देखा तो हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर के पहला वीडियो यानी कि पहला क्वेश्चन देख सकते हैं। और पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों को भी शेयर करें। चलिए इस क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। तो दोस्तों, ये क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है कि जो डी की वैल्यू है वो क्या है और एस थर्टीन की वैल्यू जो है वो क्या है। हमें यहाँ पे दिया गया है एस ए की वैल्यू और ए थर्टीन की वैल्यू और एन की वैल्यू। एन की वैल्यू कैसे पता चलता है? तो जो क्वेश्चन में बोला है कि A thirteen is equal to thirty five है, तो इससे हमें पता चलता है कि हमें ए थर्टीन की एन की वैल्यू जो है वो दिया गया है। ये जो होता है ये क्या होता है? ये नंबर ऑफ टर्म होता है, ठीक है। एन ये क्या होता है? नंबर ऑफ टर्म होता है और नंबर ऑफ टर्म को हम एन से रिप्रेजेंट करते हैं। तो यहाँ पर हमें एन की वैल्यू दिया गया है, इस बात से हमें पता चलता है, ठीक है। अब हमें ए की वैल्यू पता चल गई और ए एन की वैल्यू पता चल गई और एन की वैल्यू पता चल गई, तो हम arithmetic progression में ए पी का फार्मूला यूज़ करके डी की वैल्यू को फाइंड कर सकते हैं। तो by using AP formula, AP formula क्या होता है? A N is equal to A plus N minus one into D. अब यहाँ पर ए एन यानी कि ए थर्टीन की वैल्यू हमें दिया गया है थर्टी फाइव, ए की वैल्यू हमें दिया गया है सेवन, एन की वैल्यू हमें थर्टीन दिया गया है और डी की वैल्यू हमसे पूछा गया है। ये जो सेवन है उधर जाके माइनस होगा तो thirty five minus seven is equal to thirteen minus one करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा ट्वेल्व इंटू डी, और थर्टी फाइव में से सेवन को माइनस करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा ट्वेंटी एट। ये ट्वेल्व इंटू में है उधर जाएगा तो डिवाइड में हो जाएगा, तो D is equal to twenty eight by twelve. अब अगर डी की वैल्यू फाइंड करेंगे तो हम यहाँ पर डिवीजन कर लेंगे, ठीक है, और डिवीजन करेंगे तो फोर वन जा फोर थ्री जा ट्वेल्व, फोर सेवन जा ट्वेंटी एट। तो यहाँ से हमारे पास जो डी की वैल्यू आएगी वो सेवन अपान थ्री आएगी। स्टूडेंट आप चाहो तो इसे और ज़्यादा सॉल्व कर सकते हो, मतलब इसका वैल्यू आप डिवीजन में ला सक डेसिमल में ला सकते हो। लेकिन इस क्वेश्चन में जो आंसर है वो मैं ऐसे ही फ्रैक्शन में रखता हूँ क्योंकि इसको सॉल्व करने में आसानी होती है। जब आप इसको डेसिमल में कन्वर्ट कर देते हैं तो आपको सॉल्व करने में थोड़ी दिक्कत आती है। तो चलिए फिर यहाँ से हमें डी की वैल्यू पता चल गई। अब हमें यहाँ पर एस एन की वैल्यू फाइंड करनी है, मतलब एस थर्टीन की वैल्यू फाइंड करनी है। तो यहाँ पर हम बाय यूजिंग।
S by using sum of arithmetic progression, sum of an A P. So S N का फार्मूला होता है हमारे पास, यानी कि सम का फार्मूला होता है S N is equal to N by two under bracket two into A plus N minus one into D. ये हमारा सम का फार्मूला होता है, जहाँ पर एस थर्टीन हमें फाइंड करना है, यानी कि जहाँ जहाँ पर एन है वहाँ वहाँ पे हमें थर्टीन पुट करना है। तो हो जाएगा हमारे पास thirteen upon two, two into seven, A की वैल्यू हमें सेवन दिया गया है, प्लस एन की वैल्यू हमें थर्टीन दिया गया है और डी की वैल्यू हमें दिया गया है, हमने फाइंड किया है फोर सेवन अपॉन थ्री, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ पर जो ये थर्टीन अपॉन टू है, तो जो एन की वैल्यू है वो ऑड है। ऑड को जब भी हम सॉल्व करते हैं तो डेसिमल में आंसर आएगा, इसीलिए हम इसको एज इट इज़ रहने देंगे, सॉल्व आखिरी में करेंगे, ठीक है। और टू सेवन या फोर्टीन हो जाएगा, यहाँ पर थर्टीन माइनस वन करेंगे तो ट्वेल्व हो जाएगा, इंटू सेवन अपान थ्री कर लेंगे। देखिए थ्री वन जा थ्री, थ्री फोर जा ट्वेल्व, ये फोर का मल्टीपल है। तो आगे क्या आ जाएगा, thirteen upon two under bracket fourteen plus twenty eight, क्योंकि ये सेवन से हम फोर को मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, ट्वेंटी एट आ जाएगा। अगेन हम seven plus fourteen plus twenty eight को ऐड करेंगे तो कितना आएगा, thirteen upon two, four plus eight twelve हो जाएगा, one carry, two plus one three one four हो जाएगा, फोर्टी टू आ जाएगा। तो यहाँ पर टू से कट कर लेंगे, टू वन जा टू, टू ट्वेंटी वन जा फोर्टी टू, तो यहाँ पर थर्टीन इंटू कितना आ गया, forty sorry thirteen into twenty one. अब इस थर्टीन इंटू ट्वेंटी वन को मल्टीप्लाई कर लेंगे तो देख लेते हैं मल्टीप्लाई करने पे कितना आता है। थर्टीन का टेबल हमको आता है तो थर्टीन का टेबल पढ़ेंगे, वन वन जा तो थर्टीन वन जा थ्री, थर्टीन वन जा थर्टीन होता है, थ्री राइट कर लेंगे और वन कैरी कर लेंगे, ठीक है। थर्टीन टू जा होता है ट्वेंटी सिक्स और प्लस वन ट्वेंटी सेवन, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमारे पास एस थर्टीन की वैल्यू आएगी वो आएगी टू हंड्रेड सेवेंटी थ्री, कितना आएगा, टू हंड्रेड सेवेंटी थ्री। और इस प्रकार से so number of term sorry common difference, so common difference is equal to seven by three and sum is equal to seven by sorry two seventy three, आ जाएगा टू सेवेंटी थ्री। तो ये इस क्वेश्चन का आंसर होगा स्टूडेंट्स। उम्मीद करता हूँ कि क्वेश्चन आप लोगों को समझ में आया होगा। अगर ये वीडियो आप लोगों को ज़रा भी हेल्पफुल लगा है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें ताकि आपके दोस्त जो आपके जैसे हैं उनको इससे हेल्प मिल सके। इसी प्रकार से अगला वीडियो देखना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में क्वेश्चन नंबर थ्री का थर्ड पार्ट लेकर के। तब तक के लिए थैंक यू क्लास।